Hello and welcome to light of law. मेरे सारे बिहार के शिक्षक शिक्षिकाओं भावी, ये जो है टीआरई वन, टू और थ्री को लेकर के स्पेसिफिक वीडियो है, जिसमें कि टीआरई थ्री को लेकर के स्पेशली जिस तरीके की मांग डोमिसाइल नीति लागू करने की बात की जा रही है, जिसमें सरकार को ज्ञापन सौंपा गया है, उसके साथ ही साथ आशीष कुमार व अन्य लोग मिलकर के ऑनरेबल पटना हाई कोर्ट में उच्च न्यायालय में इस मामले पर डोमिसाइल लागू करने की मांग को लेकर के एक याचिका पटना हाई कोर्ट में दायर कर दी, जिसकी पहली ऑब्जर्वेशन जो आ रही है वो क्या है, इसके लेकर के आप लोगों के तमाम सवाल आ रहे हैं। देखिए, मैं समझ सकता हूं कि डोमिसाइल नीति की मांग आप लोग के लिए वाजिब क्यों है, जब झारखंड जैसा छोटा सा स्टेट जो है, आप ही के पड़ोसी का स्टेट जो है झारखंड, वो डोमिसाइल नीति लागू करता है और डोमिसाइल नीति के तहत ही अपने यहाँ शिक्षकों की भर्ती पूरी कर रहा है, अन्य राज्यों को मौका नहीं दे रहा है, उसमें बिहार में ऐसा क्यों हो रहा है। और सवाल इसलिए भी ये आपका प्रासंगिक हो जाता है कि डोमिसाइल नीति लागू नहीं है, इसके बावजूद भी अन्य राज्यों के जो स्टूडेंट्स हैं वो जो है किसी न किसी तरीके से धांधली करके, गलत डॉक्यूमेंट्स बना करके भी डोमिसाइल का फ़ायदा लेते हुए यहाँ पे आरक्षित सीट में भी आ जा रहे हैं और डोमिसाइल ना लागू होने की वजह से जनरल कैटेगरी के ऊपर इसका पूरा दबाव आ रहा है। तो देखिए, डोमिसाइल को लेकर के जो तमाम ऑब्जर्वेशन है इसको लेकर के मैं आपको समझाऊं। सबसे पहली चीज़ देखिए, अब मैं आप लोगों को रिमाइंडर कराऊं, अगर आप लोग पहले से मुझसे जुड़े हैं, डोमिसाइल को लेकर के ऑनरेबल हाई कोर्ट में ऑलरेडी हम लोगों ने एक याचिका दायर की थी, अगर आप लोग को याद होगा तो। टीआरई वन के बाद जैसे ये कहा गया था, पहले आपको कहा गया था कि डोमिसाइल लागू रहेगा और फिर बीच में डोमिसाइल वन, टीआरई वन में ही इस नियम को बदल के कह दिया गया कि नहीं, डोमिसाइल नीति को हम हटा रहे हैं, एबोलिश कर रहे हैं। नोटिफिकेशन जारी करने के बाद बदल दिया गया था। आप लोगों को अगर याद होगा तो याद होगा। इसी को लेकर के तमाम साथी जब आप लोगों ने कहा था तो हम लोगों ने इसको लेकर के ऑनरेबल हाई कोर्ट में गए थे, लेकिन वहां पर एक बड़ी चीज आपको देखने को उस वक्त मिली होगी, आपको याद है, मैंने आपको बताया होगा, सरकार ने डोमिसाइल देने से मना कर दिया था और सरकार ने कहा था कि हम सबको समाहित करेंगे। और रीजन ये दिया था क्योंकि बिहार के बच्चे जो हैं, बिहार के अभ्यर्थी जो हैं, वो भी तमाम अन्य राज्यों में जाकर के नौकरियां करते हैं, तमाम अन्य राज्यों में बिहार के बच्चों को मौका दिया जाता है, इसलिए अगर हम बाकी के राज्यों को मौका नहीं देंगे तो ये जो है अनफेयर हो जाएगा बाकी के राज्यों के बच्चों के लिए, और सरकार बैकफुट पे चली गई थी। अब यहाँ पर एक चीज़ आप लोग को स्पष्ट तौर पे समझना पड़ेगा। हाँ, एक निवेदन जरूर है, अगर चैनल पर नए या पुराने साथी हैं सब्सक्राइब करके जुड़े रह सकते हैं, आपकी आवाज़ हमेशा सही तरीके से ही उठाई जाएगी और आपको सही जानकारी मिलेगी। मैं आपको मिथ नहीं दूंगा कि बाकी लोगों को जैसे कि एकदम लागू करवा देंगे डोमिसाइल, बिल्कुल लागू हो जाएगा, कोई कुछ करेगा नहीं, केस करना होता है हम ही लोग जाके फाइल करते हैं, बाकी सब हवाबाजी ही रहता है। तो इसलिए इन सब चक्करों से दूर रहिए। देखिए, मैं आपको एक बात स्पष्ट बताता हूँ, इस बार की चीज़ें बदली हैं, थोड़ी सी बदली हैं। सरकार जो है इस बार सोच रही है, यही बड़ी बात है। सरकार के जो भी सक्षम अधिकारियों से हमारी बात हुई है तो ये बात जरूर पता चली है कि डोमिसाइल पर विचार किया जा रहा है। लेकिन एक चीज़ समझिए, पिछली बार भी ऑनरेबल हाई कोर्ट ने यही कहा था कि देखिए ये सरकार का अपना जो है स्टैंड है कि सरकार उसमें क्या करती है, सरकार की भर्ती है, सरकार चाहेगी अगर वो डोमिसाइल को डिफेंड करेगी तो हाई कोर्ट से जीतेंगे आप, अगर सरकार डोमिसाइल को डिफेंड नहीं करेगी तो आप हाई कोर्ट से हार जाएंगे, क्योंकि अल्टीमेट ये सरकार का अधिकार क्षेत्र है, हाई कोर्ट का अधिकार क्षेत्र नहीं है। हाई कोर्ट तो हमेशा से फंडामेंटल राइट्स का गाइड, गार्डियन रहा है। फंडामेंटल राइट्स समझते हैं ना, अवसर की समानता आपका एक मूल अधिकार होता है, आप कहीं भी जा सकते हैं, देश के किसी कोने में रह सकते हैं, देश के किसी कोने में नौकरी कर सकते हैं, ये आपका राइट टू लाइफ में आता है, अवसर की समानता आती है, सबको सेम अपॉर्चुनिटी। तो हाई कोर्ट या सुप्रीम कोर्ट तो आपसे यही कहेगा कि आप सबको मौका दीजिए, फंडामेंटल राइट बचाइए लोगों का। लेकिन यहाँ पर सरकार, जैसे कि झारखंड स्टेट ने हाई कोर्ट के अंदर आके कहा कि नहीं सर, हमारे यहाँ की स्थिति अलग है, हमारे यहाँ एम्प्लॉयमेंट जो है वो बहुत ज़्यादा है, बेरोजगारी बहुत ज़्यादा है, पहले हम अपने राज्य के बच्चों को बचाएंगे। ये काम जब झारखंड हाई कोर्ट में सरकार ने किया था तब जाके वहाँ डोमिसाइल नीति जो है टिकी थी। यहाँ पर आपकी सरकार आगे आ ही नहीं रही है, वो कह ही नहीं रही है, तो फिर डोमिसाइल आप लागू कहाँ से करा लेंगे। इसीलिए जो बहुत सारे साथी कह रहे हैं कि सर आप भी कोर्ट में एक याचिका दायर कीजिए, हम लोग बहुत पहले भी आप लोग सोच रहे हैं, हम लोग करके और अब वापस आ चुके हैं अपने जेब से लगा के, किसी से एक रुपये चंदा भी नहीं लिया था, आप लोग को याद होगा। तो हमको पता है कि अगर सरकार नहीं मानेगी तो हाई कोर्ट में तो ऐसे ही आपकी याचिका डिसमिस हो जाएगी। इसीलिए इसको लेकर के बहुत ज़्यादा एग्रेसिव और बहुत ज़्यादा आप लोग अपॉर्चुनिस्ट हो जाए कि नहीं नहीं डोमिसाइल लागू हो जाएगा, और अपनी तैयारी करिए क्योंकि कटअप आपका हो सकता है कि बढ़े, क्योंकि टाइम काफ़ी ज़्यादा हो गया है और आपको पता है कि डेट भी अनाउंस कर दिया गया है जुलाई में आपको एग्जाम देखने को भी मिल सकता है। हालांकि ये अभी फाइनल नहीं है क्योंकि इसकी कुछ सूचना आई है मेरे पास कि ये डेट बढ़ने वाला है, अगस्त तक आपका एग्जाम जा सकता है। यहाँ पर आप लोगों से एक स्पेशली निवेदन ये है कि आप लोग सरकार से बात करिए, सरकार के अपने प्रतिनिधियों से बात कीजिए, सरकार को ये स्टैंड लेना है ना कि हाई कोर्ट को लेना है। शिक्षा मंत्री, अच्छा चलिए एक और बात बताता है कि यहाँ पर जो है चीजें इसलिए बदली हैं क्योंकि सरकार इलेक्शन हो चुका है और अब बिहार सरकार बिहार में अपनी छवि चमकाने की, की कोशिश में है। ऐसे में जो सरकार के इंटरनल डिपार्टमेंट से जो हमारी बात हुई है, तो सरकार एक बार डोमिसाइल को लेकर के चर्चा करने के लिए सीरियसली चर्चा, क्योंकि लोकसभा का इलेक्शन भी खत्म हो चुका है, वो चर्चा करने के लिए तैयार है। कैबिनेट की बैठक जो है इसमें अगले हफ्ते होनी है। अगर उस बैठक में प्रस्ताव पारित हो जाता है, हालांकि अभी शिक्षा नियमावली जो है, नियमावली में फिर आपको संशोधन देखने को मिलेगा। अभी फिर से आपको इसी महीने के लास्ट तक एक बार और नियमावली आपको टी आर ई थ्री की मिलेगी, क्योंकि एग्जाम जो है रद्द हो गया था। तो हो सकता है कि सरकार इस पे आपके पक्ष में फैसला ले ले, लेकिन आपको दबाव बनाना जारी रखना है। हम लोग ट्विटर के जरिए लगातार कैंपेनिंग कर रहे हैं, आप लोगों को भी उसके साथ जुड़े रहना चाहिए। लेकिन फिलहाल हाई कोर्ट से आपको बहुत ज़्यादा राहत मिलने की उम्मीद इसलिए नहीं है क्योंकि सेम ग्राउंड पे याचिका हमारी खारिज हो चुकी थी, क्योंकि सरकार वहां पे बैकफुट पे आ गई थी। अगर इस बार सरकार समर्थन करती है कि हाँ अपने राज्य के भी अनएम्प्लॉयमेंट बहुत ज़्यादा है, बिहार में बहुत ज़्यादा है, इसलिए हम बिहारियों को मौका पहले देंगे, तो आपके पक्ष में फैसला आ सकता है, अन्यथा नहीं। ये है आपके पूरे डोमिसाइल नीति की जानकारी।
मेन आपका सरकार है, सरकार चाहेगी तो आपको मिल जाएगा, जैसे झारखंड में मिल गया, जैसे अन्य राज्यों में मिल जाता है। सरकार नहीं चाहेगी आपको नहीं मिलेगा। उम्मीद करता हूं आपको जानकारी मिल गई होगी। मिलता हूं, प्रणाम।